सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ईशा जैन और आप देख रहे हैं Political Connection. हम अब तक अपने स्वतंत्रता के चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि स्वतंत्रता क्या है, उसका मतलब क्या है, स्वतंत्रता के कितने आयाम हैं, मतलब या फिर कितने पहलू हैं या उसके कितने प्रकार हैं स्वतंत्रता के। अब स्वतंत्रता से हमने ये भी देखा कि प्रतिबंध लगाए जाते हैं तो उन प्रतिबंध से क्या नुकसान हो सकता है, क्या नहीं। उसी में हम देखते हैं हानि का सिद्धांत, क्या क्या हानि हो सकती है या हानि का सिद्धांत किसने दिया है, ये क्या है। ठीक है, हानि का सिद्धांत कहाँ से आया है? ये दिया है जे एस मिल ने, जिनका पूरा नाम था जॉन स्टुअर्ट मिल। अब इन्होंने ही अपने एक निबंध में बताया है ऑन लिबर्टी, जिसका नाम था, उसमें उन्होंने स्वतंत्रता का हानि सिद्धांत दिया गया है। किसमें दिया है? ऑन लिबर्टी जो उनका निबंध है उसमें उन्होंने स्वतंत्रता का हानि सिद्धांत बताया है। अभी सिद्धांत क्या कहता है ये देख लेते हैं। ये कहता है किसी के कार्य करने की स्वतंत्रता में व्यक्तिगत या सामूहिक रूप से हस्तक्षेप करने का इकलौता लक्ष्य आत्मरक्षा है। अगर मान लीजिए आप कोई भी कार्य करते हैं, उसमें कोई भी व्यक्तिगत रूप से या कोई सामूहिक रूप से उसमें छेड़छाड़ करता है या कुछ भी मतलब उसमें दखलंदाजी देता है, तो उसमें क्या है, पहले सबसे आप क्या करोगे, सबसे पहले उसमें आत्मरक्षा मतलब सेल्फ डिफेंस, पहले आप अपने आप को बचाओगे उस काम में। अगर कोई आपके साथ छेड़खानी कर रहा है, कोई छेड़छाड़ कर रहा है उस काम को लेकर, या फिर उस काम के प्रति आपको कुछ नुकसान पहुँचे, तो उसमें क्या करना है, सबसे पहले आपको आत्मरक्षा, खुद के बारे में सोचना है, सेल्फ डिफेंस के बारे में सोचना है। ठीक है, साथ ही साथ इसमें ये बोला गया है कि अगर मान लीजिए आप कोई भी काम करते हैं या उस पर प्रतिबंध लगता है, कोई काम कर रहे हो आप, उस पर रोक लगाई जा रही है उस पर, तो उस पर रोक जो लग रही है वो तो ठीक है, देख उसको देखा जाएगा एक तरफ से कि वो रोक ठीक है नहीं है। साथ ही साथ उसमें क्या बताया गया है कि उससे जो होने वाला नुकसान होगा आपका, किसी काम को करने से जो आप पे, आपके साथ जो नुकसान होगा उससे भी आपको बचाना, ये इस सिद्धांत में कहा गया है। मतलब, मतलब कि अब मान लीजिए कोई छोटा बच्चा है दो तीन साल का, अब उसके मम्मी क्या ध्यान रखेगी, जैसे छोटे बच्चे होते हैं, चल थोड़ा ऐसे क्रॉलिंग करते हैं वो, तो वो जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड होता है उसे छूने की कोशिश करते हैं ज़्यादातर, तो उसमें क्या है उनसे उस, उन्हें नुकसान पहुँच सकता है। जब वो काम कर रहे हैं उसे छूने का बार बार, तो उस बच्चे को नुकसान पहुँच सकता है। तो उसकी मम्मी क्या करेगी, उसको उससे उससे बचाए, दूर तो रखेगी, उस पर रोक लगाएगी कि वो कोशिश करेगी कि उस बोर्ड तक पहुँचे ही ना या वहाँ तक जाए ही ना। तो उसमें एक तो रोक तो लगा ही रही है उस पर, साथ ही साथ क्या है उसको उस नुकसान से भी बचाएंगी कि उस नुकसान से बचाना कि अगर उसको करंट लग गया तो कुछ भी हो सकता है, तो क्या है उस नुकसान से भी उसको बचाना क्या है, दोनों काम ये स्वतंत्रता के होते हैं कि मतलब वो दोनों काम आपको उससे बचाए। ठीक है, तो ये आपके हानि का सिद्धांत था। अब इसी में देखते हैं कि क्या क्या कार्य हैं जिसको बांटा गया है। अब देखो जो व्यक्ति के कार्य है उसको दो आधार पर बांटा गया है।
स्वसंबंध कार्य और पर संबंध कार्य। स्वसंबंध कार्य में का मतलब है कि ये मेरा काम है, इसे मैं जैसे चाहूँ वैसे करूँगा, मेरी इच्छा से करूँगा, अपनी इच्छा से करूँगा। तो इसमें क्या है, मेरा काम मैं इसे वैसे करूँगा जैसे मेरा मन करेगा, जैसे उसका मन करेगा वो वैसे करेगा। इसमें कोई भी सरकार या कानून के में कोई इसमें हस्तक्षेप नहीं होगा, कोई भी उसमें छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। आपका अपना काम है, अपना आप देखिए। अब जैसे मुझे भी कोई अगर कोई बिज़नेस करना है या कोई जॉब करनी है तो मैं इसे अपने अनुसार करूँगी कि मेरा मन, मैं कुछ भी करूँ, मैं बिज़नेस करूँ या नौकरी करूँ। तो इसमें क्या है, सरकार आके तो नहीं कहेगी ना मुझसे कि नहीं तुम बिज़नेस करो, नौकरी मत करो या जॉब मत करो, ऐसा कुछ नहीं कहेगी। तो ये मेरा काम, मैं इसे अपने जिस ढंग से करना चाहूँ उस ढंग में मैं इसे करूँगी। तो ये हमारा स्वसंबंध कार्य। इसी का उल्टा है परसंबंध कार्य। इसमें क्या है, ये कार्यकर्ता के अलावा बाकी लोगों पर भी प्रभाव डालता है कि अगर मान लीजिए आप कोई भी काम कर रहे हैं तो इसमें क्या है, इसमें अन्य व्यक्ति पर भी प्रभाव पड़ेगा। इसमें क्या है, इसमें सत्ता दखलंदाजी देगी। कब देगी? अगर मान लीजिए जैसे कि अगर कोई भी व्यक्ति सामूहिक कार्य कर रहा है, जैसे अगर हम जहांगीरपुरी का एग्जाम्पल लेते हैं, अगर जैसे इसमें शोभा यात्रा निकली सोलह तारीख को, तो उसमें क्या है, वो सामूहिक रूप से निकली, एक व्यक्ति ने थोड़ी ना रैली निकाली उसमें, उसमें क्या है सामूहिक रूप से निकली, तो उसमें सब पर प्रभाव पड़ेगा, यात्रा निकलेगी। अब उसी में या उस यात्रा में प्रभाव में जैसे अब सत्ता कैसे दखलंदाजी देगी। अब जैसे कि उसमें जैसे जो पथराव हुए हैं, जो मुस्लिम धर्म के लोगों ने पथराव किया है, उसमें क्या हुआ है कि अब लड़ाई झगड़े हो गए, पथराव हुआ, किसी को नुकसान पहुंचाए तो सत्ता तो घुसेगी, फिर उसमें सरकार तो घुसेगी। तो इसमें क्या है, फिर सर सत्ता घुसी, इसमें कानून आया कि कानून तो घुसेगा ही। जब धर्मों के आधार पर लड़ाई होने लग गई, अब जो लड़ाई जो है बड़े स्तर पर चली गई, तो वो क्या हो गया, इसमें कानून का तो हस्तक्षेप करना बनता ही है। अगर घर की लड़ाई होती है तो उसमें क्या होता है कि चार जने आपस में बैठ के सुलझा लेते हैं, उसमें हमें कानून की ज़रूरत नहीं पड़ती। ज़रूरी नहीं है कि हर बात के लिए कानून के पास जाया जाया जाए, छोटी छोटी बातों के लिए घर में ही सुलझा लिया जाता है कि अगर घर में कोई लड़ाई हुई तो चार जनों ने बैठ के आराम से सुलझा ली। पर लेकिन जब वो लड़ाई बड़े स्तर पर चली जाए, जैसे कि जहांगीरपुरी में हुआ, धर्म के आधार पर लड़ाई हो गई एक तरह से कि मुसलमान धर्म पथराव कर रहे हैं और हिंदू धर्म के लोगों पर जिन्होंने शोभा यात्रा निकाली हनुमान जयंती पर, तो उसमें क्या है, अब वो लड़ाई बड़ी बन गई, जिसमें क्या हुआ, कानून को हस्तक्षेप करना पड़ा, कानून आया, कानून के लिए रक्षा, कानून से उसकी रक्षा ली गई कि पुलिस आई, वहाँ पर सब कुछ हुआ। तो ये क्या है, एक ही वो पर संबंध कार्य में आ गई कि जिसमें सरकार हस्तक्षेप करती ही करती है, अगर जब वो बड़े स्तर पर चली जाती है। सरकार कब हस्तक्षेप करेगी? सत्ता हस्तक्षेप करती है, सत्ता हस्तक्षेप करेगी, कब करेगी? जब हानि पहुंचेगी।
ठीक है, जब हानि, जब सत्ता हस्तक्षेप कब करती है? जब हानि पहुंचेगी। अब उसी लड़ाई में क्या हुआ, हानि पहुंची सबको, लोगों को इतनी चोटें लगी, पुलिस भी जो घायल हुई। तो क्या है इसमें जो है हानि पहुंच रही है, लोगों को नुकसान हो रहा है, कष्ट हो रहा है, तो उसमें क्या है सरकार को, आ, सरकार तो फिर देखेगी कि उसमें क्या कैसे कैसे किस तरह से लड़ाई हुई है, क्या हुई है, तो फिर वहाँ पे कानून की रक्षा ली जाएगी, संविधान के द्वारा देखा जाएगा सब कुछ। तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे हस्तक्षेप किया गया है किसमें, पर संबंध कार्य में। ये था आपका हानि का सिद्धांत। अब हम देखेंगे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। वैसे ये अभिव्यक्ति जो आपके लिए शब्द जो है नया तो नहीं होगा, आपने फर्स्ट बुक में भी देखा था अनुच्छेद 19 में कि अभिव्यक्ति क्या है। अभिव्यक्ति मतलब अभिव्यक्त, अपनी बातों को व्यक्त करना, लिख के या बोल के। आप अपने बातों को किसी भी तरह से बता सकते हैं, लिख के या बोल के, आपको जिस तरह से अच्छा लगता है आप उस तरह से अपनी अभिव्यक्ति कर सकते हैं, आप बोल सकते हैं। व्यक्ति को अपने विचार व्यक्त एवं भाषण देने की स्वतंत्रता है। अगर आप अच्छा बोलते हैं, अच्छा लिखते हैं, अच्छा समझते हैं, तो आप अपनी तरफ से भाषण दे सकते हैं, जिससे कि लोग आपके पास इकट्ठे हो-, होंगे, आ-, आपकी जानकारी बढ़ेगी, आपकी जागरूकता बढ़ेगी। तो इसमें क्या, आप अगर अच्छा बोलते हैं तो आप भाषण भी दे सकते हैं। अभिव्यक्ति में इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि किसी को धार्मिक भावना, सामाजिक भावना, सांस्कृतिक आदि का मजाक नहीं बनाना चाहिए। अब अभिव्यक्ति करने का मतलब, अब आपने, अब आपको दिया गया है कि आप कुछ भी बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी को गाली देंगे। गाली दोगे तो वो आपको चार सुना के जाएगा, आप एक दोगे वो चार देगा। तो उसमें क्या, अगर आप अच्छा बोलेंगे तो आपको अच्छा ही सुन, सुनने को मिलेगा, आपके पास भी अच्छा ही लौट के आएगा वापस। तो इसमें क्या, आप भी अगर कुछ भी बोलते हैं तो अगर आप धर्म के खिलाफ बोलेंगे या किसी के भी समाज के तौर पे खिलाफ बोलेंगे तो इसमें क्या है, आपको कानून पुलिस वाले उठा के ले जाएंगे और डाल देंगे अंदर। तो इसमें क्या आप, आप धार्मिक स्तर पर या धर्म के आधार पर आप भाषण नहीं दे सकते, लोगों को उकसा नहीं सकते धर्म के आधार पर। ये क्या ये गलत है, संविधान में इसको गलत बताया गया है। तो आपको बोलने का अधिकार है, लेकिन आप इस बात का ध्यान रखें कि आप धार्मिक भावना से किसी को ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए। आपकी तरफ से किसी और धर्म को वो नहीं होना चाहिए कि हाँ ये दूसरे धर्म के खिलाफ बोल रहा है। सामाजिक भावना से या सांस्कृतिक तौर पर किसी को ठेस नहीं पहुंचना चाहिए। किसी लेखक की पुस्तक या किसी फिल्म निर्माता की फिल्म पर विवाद हो गया हो, जैसे पद्मावत, पी के, ओम जी। अब क्या होता है कि कई बार फिल्म बनती हैं हिस्ट्री के आधार पर भी, इतिहास के आधार पर फिल्म कुछ बन जाती हैं या धर्म को लेकर फिल्म बनती है, तो उनमें क्या है कहीं ना कहीं विवाद होता ही है। जैसे पद्मावत मूवी पर भी कितना विवाद हुआ, पी के पर, ओ एम जी जो ओ माई गॉड थी, उन पर क्या है ऐसी फिल्मों पर भी कहीं ना कहीं विवाद हो जाता है। लेकिन आपकी अभिव्यक्ति पर भी कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं। आपके बोलने पर का मतलब ये नहीं है आपको छूट दे दी बोलने की, अब तो जो मर्जी बोले, उस पर भी कुछ रोक है, कुछ प्रतिबंध है उस पर। क्या क्या है, जैसे दुराचार ना फैलाना, आप दुराचार नहीं फैला सकते, लोगों के खिलाफ गलत बयान नहीं दे सकते, गलत भड़काऊ बयान भाषण नहीं दे सकते। इस तरीके से न्यायालय की अवमानना नहीं कर सकते, आप न्यायालय के साथ अवहेलना नहीं कर सकते, न्यायालय की कोर्ट की अवहेलना नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये था आपके अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अब हम देखेंगे कि स्वतंत्रता के क्या उपाय, रक्षा के उपाय हैं। अब हम देख लेते हैं स्वतंत्रता की रक्षा के क्या क्या उपाय हैं, किन किन तरीक़ों से हमारी स्वतंत्रता की रक्षा की जा सकती है, ठीक है। पहला पॉइंट है लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था। हमारे यहाँ कौन सी व्यवस्था है? लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था है, जिसमें लोगों द्वारा चुनाव होते हैं, सब कुछ जनता द्वारा किया जाता है। तो इसमें क्या है, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था है, जिसमें संवैधानिक तौर पर हमारे क्या है, स्वतंत्रता की रक्षा की जाती है। मौलिक अधिकारों का प्रावधान, ये हमने फर्स्ट बुक में भी पढ़ चुके हैं कि स्वतंत्रता हमें किस तरह से दी गई है, मौलिक अधिकारों के उस पर दी गई है, मौलिक अधिकारों का प्रावधान है कि हमें आज़ादी दी गई है, ठीक है। किसमें? ये मौलिक अधिकारों में। कानून का शासन है हमारे यहाँ, हमारे यहाँ कानून का शासन है, हमारे यहाँ संवैधानिक तौर पर सब कुछ किया जाता है। अगर किसी साथ न्याय हो या भी कुछ भी कानून जो होता है लागू होता है वो संविधान के आधार पर होता है। कोई राजतंत्र तो है नहीं कि जो राजा ने कह दिया वही होगा। यहाँ पे क्या है, न्याय किया जाता है कि ऐसा नहीं है कि कोई एक बड़ा व्यक्ति है बस वही वही सही गलत देखेगा और कुछ नहीं देखेगा। तो हमारे कानून के आधार पर न्याय किया जाता है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता है, जो न्यायपालिका है हमारी वो स्वतंत्र है। अगर हमारे साथ कुछ भी काम गलत होता है बड़े स्तर पर या कुछ भी होता है तो वो क्या है, वो कोर्ट जा सकते हैं। अगर हमारा मौलिक अधिकार जैसे अगर हमसे छीन ली जाए या उसमें कुछ कटौती की जाए तो हम कहाँ जा सकते हैं अपने अधिकारों को लेकर? न्यायालय जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं सीधा, ठीक है। तो शक्तियों का विकेंद्रीकरण किया गया है, शक्तियों का विकेंद्रीकरण मतलब बांटा गया अलग अलग। उसमें शक्तिशाली विरोधी दल है। अगर मान लीजिए कोई पक्ष की कोई पार्टी में, पार्टी कोई सत्ता में है पार्टी, अब उसके भी कोई विपक्ष होंगे, अब जो विपक्ष होंगे वो उन पर नज़र बना के रखेंगे जो सरकार सत्ता में होगी कि वो कुछ काम गलत कर रही है तो वो लोगों के सामने लेके आएगी कि जिससे कि फिर अगली बार उनको विपक्ष को मौका मिले उस सत्ता में आने का। तो क्या है, इसमें जो विरोधी दल होते हैं वो भी नज़र बना के रखते हैं, वो भी शक्तिशाली होते हैं एक तरीके से कि वो नज़र रखते हैं कि दूसरी सरकार किस तरीके से कार्य कर रही है और क्या क्या गलत कर रही है। उसमें सबसे ज़्यादा वो कमियाँ ही निकालते हैं, कमियाँ ढूंढेंगे, कमियाँ सबको सामने दिखाएंगे वो, तभी तो उनकी विपक्ष पार्टी की सरकार आएगी। तो इसमें क्या है, विरोधी दल शक्तिशाली होते हैं। विशेष अधिकार ना होना, संविधान में किसी को भी ऐसे विशेष अधिकार नहीं दिए गए हैं कि कि जब कोई अमीर है तो उसको ज़्यादा अधिकार दिए, गरीब को कम दिए गए हैं, नहीं, मौलिक अधिकार सबको बराबर दिए गए हैं, एक समान दिए गए हैं। कानून के सामने क्या है, सब एक समान ही है। अब जैसे कि जो ये जो जहांगीरपुरी में जो हमले हुए हैं, जो पथराव हुआ है, इसमें क्या है, दोनों तरफ से देखा गया है। इसमें ऐसा नहीं है कि किसी को जो अगर मुस्लिम धर्म का है तो उसकी सुनवाई कम की जाएगी, हिंदू वाले की ज़्यादा की जाएगी, नहीं, उसमें दोनों तरफ से एफ एफआईआर हुई है कि जैसे जैसे शोभा यात्रा निकली थी उस पर परमिशन लोगों ने ली है या नहीं ली है उस पर भी एफआईआर हुई है, एफआईआर हुई है, और जिन्होंने पथराव किया है उन आरोपियों पर भी एफआईआर हुई है। तो दोनों तरफ से हो गई ना एफआईआर। तो इसमें किसी को भी ऐसे विशेष अधिकार, किसी को ऐसे तो नहीं कहा गया कि बहुत किसी को ज़्यादा ऊंचा मान लिया किसी को नीचे, नहीं, सबको एक समान माना है। क्यों? क्योंकि कानून की नज़र में सब एक समान है, सबको मौलिक अधिकार दिए गए हैं, वो भी बराबर दिए गए हैं। किसी के पास कोई, किसी धर्म के पास, किसी व्यक्ति के पास कोई भी विशेष अधिकार नहीं है। तो ये क्या है हमारे स्वतंत्रता की रक्षा के उपाय। वैसे तो ये इजी चैप्टर था, इसमें कोई टफ वाली बात नहीं थी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये चैप्टर पूरा अच्छे से क्लियर हो गया हो। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए देखते रहिए Political connection.